chaitra navratri 2024 कब से शुरू होंगे, जाने सही डेट, शुभ मुहूर्त और घट स्थापना या कलश स्थापना का सही समय। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है इसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। अब आप लोग मुझे सुपर thanks के जरिए सपोर्ट भी कर सकते हैं। चैत्र नवरात्रि 2024 कैलेंडर नवरात्रि के 9 दिनों में माँ दुर्गा के 9 अलग-अलग स्वरूपों की पूजा आराधना का बड़ा महत्व है। मान्यता है कि इसमें माँ भगवती प्रसन्न होकर अपने भक्तों के सभी कष्ट दूर करती हैं। chaitra navratri 2024 date and time. Hindu धर्म में Navratri में माँ दुर्गा के स्वरूपों की पूजा आराधना का बड़ा महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार हर साल चैत्र नवरात्रि, शारदीय नवरात्रि और गुप्त नवरात्रि समेत 4 नवरात्रि मनाई जाती है, जिसमें चैत्र और शारदीय नवरात्रि में माँ दुर्गा के 9 अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। उपासना बेहद खास मानी जाती है। मान्यता है कि ऐसा करने से माँ भगवती अपने भक्तों के सभी कष्ट दूर करती हैं, साथ ही जीवन सुख, समृद्धि और खुशहाली का आशीर्वाद देती है। चैत्र महीने की नवरात्रि भी जल्द शुरू होने वाली है। आइए जानते हैं चैत्र नवरात्रि की सही डेट, शुभ मुहूर्त, घट स्थापना का समय। चैत्र नवरात्रि कब से शुरू होंगे? दृक पंचांग के अनुसार इस साल चैत्र माह शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि 8 अप्रैल को रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 9 अप्रैल को रात आठ बजकर तीस मिनट पर समाप्त होगी। इसीलिए उदया तिथि के अनुसार 9 अप्रैल से चैत्र नवरात्रि का आरंभ होगा और 17 अप्रैल को समाप्त होगी। शुभ मुहूर्त पंचांग के अनुसार इस साल अमृत सिद्धि योग, स्वार्थ सिद्धि योग समेत कई शुभ संयोग में चैत्र नवरात्रि की शुरुआत होगी। मान्यता है कि अद्वितीय संयोग में माँ दुर्गा की पूजा करने से कई गुना अधिक शुभ फल प्राप्त होंगे। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना का विधान है। पंचांग के अनुसार 9 अप्रैल को सुबह छह बजकर चौबीस मिनट से सुबह दस बजकर अट्ठाईस मिनट तक कलश स्थापना का सबसे उत्तम शुभ मुहूर्त रहेगा। हाँ, कैसा लगा आप सभी को हमारा ये चैत्र नवरात्रि वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.